द्रिश्टी आईएस के टोडेश जी के प्रोग्राम में आपका स्वागत है तो चलिए आज के सेशन की शुरूआत पिछले अभ्यास प्रशन से करते हैं आपसे पूछा गया था कि निम्न में से किस देश ने भारत को अगले G7 शिखर सम्मेलन के लिए अमंत्रित किया है फ्रांस, जर्मनी, संयुक्त राज्य अमेरिका या जापान अमेरिकी राश्ट्रपती डॉनाल्ड ट्रम्प ने भारत के प्रधान मंत्रे नरेंद्र मोदी को अगले G7 शिखर सम्मेलन के लिए अमंत्रित किया है राश्ट्रपती ट्रम्प ने G7 समूह को पुराना बताते हुए इसके विस्तार की बात कही है वेज समूह में भारत सहित अन्य महत्पूर देशों जैसे रूस, आस्ट्रेलिया और दक्षन कोरिया को सदस से बनाना चाहते हैं वह और तलब है कि जून 2020 में होने वाली G7 की बैठक स्थगित कर दी गई है इसलिए यह प्रस्ताव अगली बैठक के लिए है भारत ने 2019 में फ्रांस के राष्ट्रोपती इमैनुएल मैकरॉन द्वारा आमंत्रित किये जाने के बाद G7 शिखर सम्मेलन में विशेश अतिति की रूप में भाग लिया था G7 के वर्तमान सदस्य देशों में कनाडा, फ्रांस, जर्मनी, इटली, जापान, युनाइटेड किंगडम और संयुक्तिराज्य अमेरिका शामिल है तो इस प्रश्न का सही जवाब है option C यानि संयुक्तिराज्य अमेरिका पहला प्रश्न विदेशों से भारत लौटने वाले श्रमिकों के कौशल की मैपिंग के लिए सरकार ने स्वदेश पहल की शुरूआत की है यह पहल किस मिशन के तहट शुरू की गई है विदेशों से भारत लौटने वाले श्रमिकों के कौशल की मैपिंग के लिए सरकार ने वन्दे भारत मिशन के तहट स्वदेश पहल की शुरूआत की है स्वदेश का पूरा नाम Skilled Workers Arrival Database for Employment Support है इस कारक्रम के तहट लोटने वाले नागरिकों को एक स्वदेश कौशल फॉर्म भनना आवश्यक है जिसके बाद स्वदेश कौशल कार्ट जारी किये जाएंगे इस पहल का उदेश आने वाले योग नागरिकों का कौशल और अनभाव के आधार पर एक डेटाबेस तयार करना है जिसका उपयोग भारती और विदेशी कंपनियों की मांग को पूरा करने के लिए किया जाएगा तो इस प्रशन का सही जवाब है उप्शन B यानी वंदे भारत मिशन दूसरा प्रशन केंद्र सरकार ने हाल ही में कोलकाता बंदरगाह का नाम बदलने को मंजूरी दे दी है इसका नाम बदल कर क्या किया जाएगा आप्शन है अटल बंदरगाह, श्यामा प्रसाद मुखरजी बंदरगाह, नेताजी सुभाश बंदरगाह या सरदार पटेल बंदरगाह रहान मंतरी की अध्यक्षता में केंद्री मंत्री मंडल ने कोलकाता बंदरगाह का नाम बदल कर श्यामा प्रसाद मुखरजी बंदरगाह करने की स्विक्रिती दे दी है कोलकाता बंदरगाह ट्रस्ट के 89 बोर्ड ने भी इसका नाम बदलने का प्रस्ताव पारित कर दिया है कोलकाता बंदरगाह देश का पहला प्रमुख बंदरगाह होने के साथ साथ देश का एकमात्र नदी बंदरगाह भी है कोलकाता बंदरगाह दा इंडियन पोर्ट्स एक्ट 1908 की पहली अनुसूची में शामिल है और इसका प्रिशासन मेजर पोर्ट प्रस्ट्स एक्ट 1963 के अंतरगत किया जाता है गौर तलब है कि श्यामा प्रसाद मुखरजी एक प्रख्यात नयविद, शिक्षाविद, विचारक और जनता के नेता के रूप में जाने जाते हैं तो इस प्रश्ण का सही जवाब है option B यानि श्यामा प्रसाद मुखरजी बंदरगा तीसरा प्रश्ण International Day of Innocent Children Victims of Aggression का मनाया जाता है option है 2 जून, 3 जून, 4 जून या 6 जुलाई 4 जून को International Day of Innocent Children Victims of Aggression मनाया जाता है इस दिवस को मनाने का उद्देश ये दुनिया भर के उन बच्चों की पीड़ा को समझना है जो शारेरिक, मानसिक और भावनात्मक शोशन का शिकार है संयुक्तराष्ट महासभा ने 1982 में अपने विशेश सत्र के दौरान इस दिवस को मनाने की घोशना की थी ये दिवस बच्चों के अधिकारों की रक्षा के लिए संयुक्तराष्टर की प्रतिबध्धता की पुष्टी करता है तो इस प्रश्ण का सही जवाब है उप्षन C यानि 4 जून चौथा प्रश्ण हाली में बिमल जुलका समित ने केंद्र सरकार को अपनी रिपोर्ट सौपी है ये रिपोर्ट किस खेत्र की समिक्षा से सम्मन्दित है आप्षन है फिल्म मीडिया, भारत-चीन सीमा विवाद, रक्षा समझोते या अंतरिक्ष प्रक्षेपन सूचना एवं प्रसारण मंत्राले के अंतरगत आने वाली फिल्म मीडिया एकाईयों को तर्क संगत बनाने, बंद करने, विले करने तथा मंत्राले के अंतरगत स्वायत निकाईयों की समिक्षा पर गठित विशेशग समितियों ने अपनी रिपोर्ट सौप दी है इन समितियों का गठन श्री बिमल जुलका की अध्यक्षता में किया गया था रिपोर्ट में राश्ट्री फिल्म विकास निगम, फिल्म्स डिवीजन, चिल्डरन्स फिल्म सुसाइटी ओफ इंडिया, सत्यजीत रेव फिल्म एंड टेलिवीजन इंस्टिट्यूट, फिल्म महुस्व निदेशाले और भारत के राश्ट्री फिल्म अभिलेखा गार आदी के विकास के लिए विशिष्ट रोड मैप की सिफारिश की गई है तो इस प्रश्ण का सही जवाब है ऑप्शन ए यानि फिल्म मीडिया पाच्वाँ प्रश्ण Global Economic Prospects Report कौन जारी करता है? World Bank, IMF, OECD या नितियायोग Global Economic Prospects Report World Bank द्वारा जारी की जाती है हाली में World Bank ने आंशिक रूप से Global Economic Prospects Report जारी की है इस रिपोर्ट में कहा गया है कि देशों को COVID-19 स्वास्थ संकट से उबरने के लिए रिकवरी प्रक्रिया को तेज करने संबंधी कदम उठाने चाहिए World Bank ने देशों को अल्पकालिक उपाय अपनाने के अलावा ऐसी व्यापक नीतियों पर ध्यान केंद्रित करने की सलाह दी है जो दीर्धकालिक विकास को बढ़ावा देती हो और जिनसे शासन और व्यावसाइक वातावरण में सुधार हो सके रिपोर्ट में महामारी के बाद उभरे नए उत्पादक शेत्रों की ओर नए पूझी आवंटित करने के महत्व पर प्रकाश डाला गया है रिपोर्ट में अनुमान लगाया गया है कि महामारी के चलते वर्ष 2020 में लगभग 60 मिलियन लोग अत्यधिक गरीबी में धके ले जा सकते हैं तो इस प्रशन का सही जवाब है ऑप्शन A यानि वर्ल्ड बैंक छठा प्रशन भारत के समविधान में अंतरराष्ट्री शान्ति और सुरक्षा की अभिवरिद्धी का उलेख कहा है समविधान की उद्देशिका में राजी के नीति निदेशक तत्वों में मूल कर्तव्यों में या नौवी अनुसूची में भारती समविधान के नीति निदेशक तत्वों के अनुच्छे दिक्यावन में अंतरराष्ट्री शान्ति एवं सुरक्षा की अभिवरिद्धी, राष्ट्रों के बीच न्याय संगत वा संबान पूर्वक संबंधों तथा अंतरराष्ट्री विवादों को मध्यस्तिता से निप्टाने के लिए प्रोटसाहन देने का प्रयास करने का जिक्र है। कानूनों की न्यायक समिक्षा नहीं की जा सकती। इन्दु 2007 के सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अनुसाथ नौवी अनुसूची में शामिल किसी भी कानून को इस आधार पर चुनौती दी जा सकती है कि वह मौलिक अधिकारों का उल्लंगन करता है। तो इस प्रश्ण का सही की जवाब है option B यानि राज के नीत निदेशक तक्तों में। जब आपातकाल की घोशना की गई थी तब सरदार स्वरण सिंग के नेतरित में सम्विधान में उप्योक्त संशोधन सुझाने के लिए एक समिति का गठन किया गया। इस समिति की अनुशंसाओं के आधार पर 42 वे संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा संविधान म से एक और मूल कर्तब वे जोड़ा गया। जनुशेद 21 का में दिये गए प्रात्मिक शिक्षा के अधिकार से सुसंगत था। कि वे स्वयम पर आश्रित बच्चों को शिक्षा प्रात करने का अवसर प्रदान करेंगे। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option D, ना तो एक और ना ही दो। आठमा प्रश्न का उलेख नहीं किया गया है। सभी में सिर्फ मूल अधिकारों की घोषना की गई है। अमेरिका का सम्विधान इसका उदारण है जिसमें मूल अधिकार तो हैं लेकिन करतव्य नहीं। सामेवादी देशों के तहट भूतपूर्व सोव्यत संग जैसे देशों में मूल करतव्यों की घोषना करने की परंपरा दिखाई पड़ती है। भारती सम्विधान में मूल अधिकार प्रारंभ से ही थे। जबकि मूल करतव्यों को सरदार स्वर्ण सिंग समितिकी सिफारिश की अनुशनसाओं के आधार पर 42 सम्विधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा सम्विधान के भाग 4 का में जोड़ा गया। तो इस प्रश्ण का सही जवाब है option B यानी केवल 2। नौमा प्रश्ण निम्न लिखित कथुनों पर विचार कीजिए। भारती सम्विधान में इस पश्ट रूप से वणित है कि मूल करतव्यों को नियायाले द्वारा प्रवरित्त नहीं कराया जा सकता है। अनुच्छे 37 में नीति निदेशक तत्वों के अप्रवर्तनी होने का एक पश्टुलेख है। उप्रोक्त में कौन सा यसे कथन सत्त है या है किवल एक किवल दो एक और दो दोनों ना तो एक और नहीं दो। तमाने धारणा यह है कि मूल करतव्य नियायाले के माध्यन से प्रवरित्त नहीं कराये जा सकते हैं। अर्थात यदि कोई मूल करतव्य का पालन न करे तो नियायाले द्वारा नागरिक को दंडित नहीं किया जा सकता है। इस द्रिष्टी सेवे राज के नीत निदेशक तत्तों की तरह हैं। किन्तु वास्तवित स्थिती ऐसी नहीं है। यदि अनुच्छेज 37 तथा 1.51 का में तुलना करें तो साथ दिखाई देता है कि जहां अनुच्छेज 37 में नीत निदेशक तत्तों के आप्रवर्तनी होने की बात साथ तोर पर कही गई है। वही अनुच्छेज 51 का में ऐसी कोई बात वर्लित नहीं है। न्यायमूर्ती श्री वैंकट चलैया ने एक मामले में इस पश्टी करण देते हुए कहा है कि सम्विधान यदि मूल कर्तव्यों को प्रवर्तनी घोशित नहीं करता है तो वह उन्हें इस पश्टता अप्रवर्तनी भी घोशित नहीं करता है तो इस प्रश्ण का सही जवाब कथन है प्राकृतिक पर्यावरण की जिसके अंतरगत वन जील नदी और वन जीव हैं रक्षा करें और उनका समवर्धन करें तथा प्राणी मात्र के प्रति दया भाव रखें यह किस मूल कर्तव्य में सम्मोधित किया गया है बारती समविधान के भाग चार का तथा अनुचेद इक्यावन का के अनुसार भारत के प्रतियेक नागरिक के लिए कुल ग्यारह मूल कर्तव्य हैं इन में से कुछ प्रमुख मूल कर्तव्य निम्ने लिखे थे हैं अनुच्छेद 51 का खा इसके अनुसार स्वतंतरता के लिए हमारे राष्ट्री आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच आदर्शों को हिड़य में सजुए रखें और उनका पालन करें शामिल है अनुच्छेद 51 का खा भारत की प्रभुता एकता और अखंडता की रख्षा करें और उसे अक्छुन रखें अनुच्छेद 51 का खा देश की रख्षा करें और आहवान की ये जाने पर राष्ट्र की सेवा करें अनुचेर 51 का च्छा प्राकृतिक पर्यावरण की जिसके अंतरगत वन जील, नदी और वन्य जीव हैं रक्षा करें और उनका समवर्धन करें सथा प्राणी मात्र के प्रती दयाभाव रखें तो इस प्रशन का सही जवाब है ऑप्षन D यानि 51 का च्छा में यह कथन वर्णेत है तो चलिए आज का अभ्यास प्रशन देखते हैं भारत ने पहली बार किस देश के साथ वर्चुल दुईपक्षी शिखर सम्मेलन का आयूजन किया है ऑप्षन है जापान, आस्ट्रेलिया सयुक्त राज अमेरिका या चीन तो कमेंट सेक्षन में इस अभ्यास प्रशन का सही जवाब देना न भूलें अगले सेशन में कुछ नए प्रशनों के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी तब तक पिलिए नमस्कार